So now we are back with the second part of this chapter. I hope आपने इस वीडियो लेक्चर सीरीज से रिलेटेड पहला पार्ट ज़रूर देखा होगा। उस पहले पार्ट के अंदर हमने काफ़ी कुछ चैप्टर के रिगार्डिंग में बेसिक बातें समझाने की कोशिश करी थी, क्योंकि चैप्टर का नाम resources and development है। It means resource क्या होते हैं और उसे किस तरीके से डेवलप करा जाता है, उसके बारे में इस पूरे चैप्टर के अंदर बताया गया है। रिसोर्स के बहुत सारे टाइप होते हैं, आपने समझ लिए। एंड now अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। अब रिसोर्स रैंडमली बहुत सारे हैं, जैसे कि आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ भी गया होगा, लेकिन रिसोर्स प्लानिंग ज़रूरी क्यों है, हमें इस स्ट्रैटेजी को समझना ज़रूरी है। अब अगर हम प्लानिंग की बात करें तो भाई रिसोर्स के लिए प्लानिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इंडिया जैसे देश के लिए, क्योंकि इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी देखने को मिलती है और हमारे इंडिया के अंदर बहुत सारे रिसोर्स अवेलेबल है। तो ऐसे में किसी नॉर्मल इंसान के लिए समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि रिसोर्स के प्लानिंग की ज़रूरत क्यों है। एग्जाम्पल देता हूँ मैं, एग्जाम्पल के लिए हर जगह रिसोर्स एक जैसे अवेलेबल नहीं है। इस भाई कहीं कहीं पर रिसोर्स बहुत ज़्यादा और कहीं कहीं पर रिसोर्स की कमियां भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। एग्जाम्पल के लिए झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश। अगर हम झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर बहुत बड़े मात्रा के अंदर हमें बहुत सारे मिनरल्स और कोयला, खनिज और कोयला देखने को मिलता है, जबकि दूसरी जगह पे देखने को नहीं मिलता है। तो रेस्ट पार्ट the India, क्या वहाँ पे खनिज और कोल की क्या जरूरत नहीं होती होगी? ऑफ कोर्स बहुत बड़ी मात्रा में जरूरत होती होगी। उसके बाद हम बात करें अरुणाचल प्रदेश की, तो अरुणाचल प्रदेश के अंदर वाटर बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। तो जो वहाँ का पानी होता है क्या दूसरी जगह पे ट्रांसफर नहीं किया जाता होगा? तो वाटर भी एक रिसोर्स है, मिनरल्स भी एक रिसोर्स है, कोल भी एक रिसोर्स है। उसके बाद राजस्थान की बात करी जाए तो वहाँ पे सोलर और विंड एनर्जी बहुत ज़्यादा है, पर वहाँ पानी की कमी है। लद्दाख की बात करी जाए तो वहाँ बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं, बहुत बड़ी मात्रा के अंदर कल्चर हमें देखने को मिलता है और वहाँ पे पानी की कमी है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है और कुछ मिनरल्स रिसोर्स जो हमें नहीं मिल पाते हैं उनकी भी कमी है। तो ऐसे में पूरे इंडिया की अगर बात करी जाए तो हर जगह कुछ कुछ चीज़ें हैं और कुछ कुछ चीज़ें नहीं हैं। तो ऐसे में रिसोर्स प्लानिंग का करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और रिसोर्स प्लानिंग करना एक बड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, एक लड़ने जैसा प्रोसेस है कि भैया देश इतना बड़ा है, इतने रिसोर्स अवेलेबल है, कहाँ कहाँ पे क्या क्या चीज़ें रखी जाए, कहाँ कहाँ पे क्या क्या चीज़ें नहीं रखी जाए, तो वो अपने आप में ही बहुत बड़ा चैलेंजिंग है। इसीलिए रिसोर्स प्लानिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो रिसोर्स प्लानिंग के लिए हमें ये सारी चीज़ें स्टेप देखने पड़ते हैं। चाहे तो आप स्क्रीनशॉट खींच लीजिए और नहीं तो हमारे ऐप पे ज़रूर आइए। Epaathshala पे आपको सारी चीज़ें मिलती हैं, आसानी से मिल जाती है, तो ज़्यादा ज़रूरत नहीं है आपको यहाँ वहाँ घूमने की, ढूंढने की। ऐप को डाउनलोड करिए, सारी चीज़ें आपको अवेलेबल हो जाती है। अब यहाँ पे हमें क्या करना पड़ता है, सबसे पहले हमें आइडेंटिफाई करना पड़ता है रिसोर्स को कि रिसोर्स है क्या, रिसोर्स कितना है। तो यहाँ पे determine the personal equipment and finance need for the project. अगर हमने रिसोर्स हमें मिल गया तो उसमें पैसा कितना लगना है, इसे सोचने के लिए बहुत ज़्यादा सरकार को जरूरत पड़ती है। वर्तमान संसाधनों का मूल्यांकन करना, एक्सेस करंट रिसोर्स, जो अभी अवेलेबल रिसोर्स है Evaluate the availability and the capacity of the existing resource. जो रिसोर्स हमारे पास बचे हुए हैं कितने बचे हुए हैं और उसके अलावा हमें कितने रिसोर्स ढूंढने की जरूरत है, ये एक प्लानिंग का ही पार्ट है। दूसरा पार्ट हो गया फॉरकास्ट फ्यूचर नीड्स, मतलब कि हमें ये भी देखना पड़ता है कि जो भी रिसोर्स हमारे पास बचा हुआ है, predict future resource requirement based on project timeline and scope. हमें ये भी देखना पड़ता है कि जो भी रिसोर्स हमारे पास बचा हुआ है फ्यूचर जनरेशन तक कितने टाइम तक उसे पहुंचाना है, या उसका स्कोप कितना बचा हुआ है, या उसके ऑल्टरनेटिव में दूसरे रिसोर्स कौन से आ सकते हैं। बैलेंस सप्लाई एंड डिमांड, और ऊपर से हमें ये भी देखना है कि वो रिसोर्स इतना ज़्यादा यूज ना हो जाए कि किसी को बहुत ज़्यादा मिल जा रहा है और किसी को बहुत कम मिल रहा है, तो बैलेंस सप्लाई भी बना के रखना है। क्योंकि झारखंड के अंदर अगर कोयला बहुत ज़्यादा मिलता है तो ऐसा नहीं वो दिल्ली के पास ज़्यादा पहुंच रहा है, तमिलनाडु के पास पहुंच ही नहीं पा रहा, तो ये भी नहीं होना चाहिए। दूसरा ऑप्टिमाइज यूटिलाइजेशन, यानी कि उसको इतना ज़्यादा ऑप्टिमाइज करके रखना है कि सभी के यूटिलाइजेशन में, यानी कि सभी को सही तरीके से फ़ायदा उसका हो सके। तो ये रिसोर्स प्लानिंग का पार्ट है। इसीलिए इंडिया के अंदर रिसोर्स के कंजर्वेशन के ऊपर बात करी गई है। रिसोर्स लिमिट है, समय के साथ ख़त्म हो जाने, इसीलिए रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकल जैसे नारे सरकार लगाती रहती है और इससे हम अपने कंजम्पशन को, अपनी चीज़ों को रिसाइकल कर सकते हैं, रीयूज़ कर सकते हैं और जो भी पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है उन रिसोर्स को हम पूरी तरीके से बचा सकते हैं। तो रिसोर्स को कंजर्व करने के तरीके क्या होते हैं? देखो, इन रिसोर्स को बनने के लिए लाखों साल लगते हैं। मेरे ख्याल से आपकी 100 साल की उम्र से ज़्यादा तो एक छोटा सा रिसोर्स बनता होगा जो आने वाली किसी जनरेशन को मिल पाता होगा। तो ऐसे में रिसोर्स की बहुत ज़्यादा वैल्यू है, इसीलिए हमारे रिसोर्स के कंजर्वेशन पे हमें फोकस करने की ज़रूरत है। जैसे अगर एनर्जी की बात करें तो भाई जो इलेक्ट्रिसिटी आपको मिल रही है उस इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए कितना ज़्यादा कोयले का इस्तेमाल हो रहा है, और वो कोयला ऑफकोर्स ऐसे नहीं बन जाता, कोयले से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। इसलिए सरकार कहती है कि हमें रिसोर्स को बचाने के लिए एनर्जी को बचाना ज़रूरी है। जैसे हम LED bulb का इस्तेमाल करते हैं और घरों के अंदर उन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं जिससे बिजली बचे, ठीक है। दूसरी बात, वाटर कंजर्वेशन, पानी बनने में समय लगता है, इसलिए सरकार कहती है कि वाटर को बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके लिए हम क्या कहते हैं, लीक को फिक्स करते हैं, हम कोशिश करते हैं कि मग की जगह टैप का इस्तेमाल करें, शावर का इस्तेमाल करें जिसमें कम पानी लगे, स्प्रिंकलिंग फार्मिंग का इस्तेमाल करा जाता है जिससे पानी जहाँ जहाँ बच सकता है वहाँ बचाया जाता है। उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन, सस्टेनेबल ट्रांसपोर्टेशन, मतलब कि ईंधन यानी कि डीजल की पेट्रोल की बात करें तो वो बहुत महंगा है, वो भी एक तरीके का रिसोर्स है। इसलिए सरकार ने कार पूलिंग, बाइकिंग और थोड़ा पैदल चलना, इससे क्या होगा कि फॉसिल फ्यूल जो है वो हमारे बचे रहेंगे। तो ये एक तरीका है, इससे हम रिसोर्स प्लानिंग के ऊपर फोकस कर सकते हैं। और इसकी सबसे पहली शुरुआत क्लब ऑफ रोम ने करी थी, the club of रोम ने, आप कह सकते हैं 1968 के अंदर बना था ये। ये भी एक एनजीओ है, इसको स्विट्जरलैंड के अंदर इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलता है। Our कॉमन फ्यूचर, इसमें एक रिपोर्ट तैयार करी गई है जिसमें बताया गया कि किस तरीके से हमने स्मॉल is beautiful, जिसमें हमने कहा कि भैया हमने गांधीयन फिलॉसफी का इस्तेमाल करते हुए रिसोर्स को बचाने की ज़रूरत है। वैसे तो हमने क्या कहते हैं स्टेप लिया था, अगर आपको याद हो अर्थ समिट के अंदर भी हमने ब्राज़ील में स्टेप लिया था। और ब्रुंडलैंड कमीशन रिपोर्ट 1989 के अंदर ये तैयार हुआ था, the club of रोम ने इसको तैयार करा था। इसमें बताया था कि किस तरीके से our common future एक रिपोर्ट तैयार करी गई थी जिससे सिस्टमैटिक वे से बताया गया था कि रिसोर्स को बचाया कैसे जाना चाहिए। हर कंट्री कोशिश करती है कि रिसोर्स को बचाए, आप लोग भी कोशिश करिएगा रिसोर्स को बचाइएगा, कोशिश करिएगा Epaathshala चैनल को सब्सक्राइब करने का, कोशिश करिएगा इस ऐप को डाउनलोड करने का। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। ये था थोड़ा सा बेसिक आपको समझाने के लिए। This is it in this video. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।